आज मेरा गर जाने का प्लान था मौसम देखा बार काफी ज्यादा खराब हो रगा था और काफी ज्यादा बादल थे और फिर रात को ज्यादा बारिश भी थी फिर भी मैं रेडियो के लॉक लगा के रूम से निकल गया गर की तरफ तो मौसम काफी ज्यादा खराब होने कर कि रोड जाता खराब हो जाएंगा। तो मैं टाइम से निकल गया। तो मैं इतने जल्दी में था कि मैं उड़ते उड़ते नियो बसände पहुंच चुका था। मुझे रिकॉंप्यु आली बस मिली और मैं रिकॉंप्यु आली बस मैं बैठ चुका हूँ। तो बस में चलते चलते कुछ खुबसूर नजारे दिख रहे थे और मैंने थोड़ा उसको कैद कर रही है कैमरे में तो यह आपको जो पीछे लोकेशन दिख रही है जिवरी है और काफी खुबसूर लग रहा है छोटा सा बजार है बादल लूप उसे काफी अच्छा लग रह है महां पहुंच यह और अब मैं बस से उतर चुका हूँ और यह कर्चम वाला लोकेशन है और मुझे को यहां से सांगला की तरफ जाना है तो यहार कर्चम जो में ब्रिज है उसको क्रॉस करने मुझे काफी जादा दिक्क्त आई क्योंकि काफी जादा हादा हावा चला था ये निश्मध एक बमें चैनक भोन्हें नावान कर आंगे लिए फिक्रिकाज़ान के लिए। जाति जर्दी, जर्फ़ित्रव दो मसें की पहुंच आथे वहीं हैं अगले ही दिन में दिन के एक वजे घर से निकल चुका रामपुर के लिए